नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel and welcome to this collective reading. I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और इन्जॉय कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी को और डेली इनर वर्क करते हैं तो रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है। अब ये जो चैनलिंग आई कलेक्टिव मैसेज, इसमें मुझे बताया जा रहा है कि you have always been the special one in your family, मतलब कि आपके परिवार में आप सबसे अलग और सबसे स्पेशल इंसान हो। आप जब इस फैमिली में आए थे ना, जब आप पैदा भी हुए थे, तो बचपन से ही सबको पता ज़रूर था कि आप में कुछ अलग है, ठीक है। सब जानते थे कि आप अलग हो, आप डिफरेंट हो और आप कुछ बड़ा करके दिखाओगे ज़िंदगी में, आप कुछ अलग करके दिखाओगे। तो आप ये कह सकते हैं कि एक समय रहा होगा जब आपको सबने अप्रिशिएट भी किया होगा। आप ही थे वो व्यक्ति जो अपनी फैमिली ट्री में सबसे अलग थे। आप ही हो वो व्यक्ति जो कि आपके एंसेस्टर्स से भी सबसे ज़्यादा क्लोज हो। और जैसा कि मैंने कहा, आपके अंदर स्टार सीड ऊर्जा हो सकती है, ट्विन फ्लेम एनर्जी हो सकती है, या दोनों की कंबाइंड एनर्जी भी हो सकती है। आप एक मिशन वर्कर हो सकते हो, आप एक लाइट वर्कर हो। आपका जो असली काम है इस प्लानट पे वो अपना उत्थान करना है, अपने साथ साथ बहुतों का उत्थान करना है। क्योंकि जब भी किसी इंसान की अवेकनिंग होती है और अवेकनिंग के बाद जब उसकी कुंडलिनी पूरी तरीके से एक्टिवेट हो जाती है तो सिर्फ अपना ही नहीं बहुतों का भला करता है। तो आप वो स्पेशल इंसान हो। और ये जो समय है, जो ट्रांजिशनल टाइम है, इसमें जो लोग पैदा हुए हैं, क्योंकि इस वक्त अर्थ की पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है, आप ये देख लीजिए एक बिलियन तो सिर्फ इंडिया इंडिया में ही है और बाकी छः सात बिलियन पूरे वर्ल्ड में फैले हुए हैं। इतनी आबादी धरती की कभी आज तक हुई ही नहीं और इतनी आबादी होने के कारण इस प्लानट पे बहुत से ऐसे लोग हैं जो टोटली डार्कनेस में जी रहे हैं और प्रोग्राम्ड हैं। तो इन लोगों को उठाने के लिए, इन लोगों का उत्थान करने के लिए कुछ ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो कि थोड़े से अलग है, विलक्षण है और स्पेशली उनको इस टाइम पे वो पैदा हुए हैं। कुछ ऐसे समय में पैदा हुए नाइन्टीज़ और एटीज़ में, ताकि कलयुग की जो छाया है थोड़ी सी वो उन पे आ सके। थोड़ी सी क्या, उस टाइम भी काफ़ी हद तक डार्कनेस ही थी हर जगह पे, बहुत कुरीतियाँ थी, गलत प्रथाएं थी, नारी का कोई सम्मान नहीं था, टेक्नोलॉजी बहुत लो एनर्जीज में थी, एनिमल्स तो बहुत बुरी हालत में थे। अब तो आप देख रहे हैं 2020 से कितने ज़्यादा चेंजेस आ गए हर जगह पे, अलग-अलग तरह के लोग निकल के आ रहे हैं, क्योंकि काफ़ी लोग जो सबके सब ऐसे थे वो अवेकन हो गए। आप में से कई लोगों को लगता है कि आप पूरी ज़िंदगी सिर्फ प्यार की ही तलाश करते रहे दूसरे लोगों से। स्पेशल आपको लगता है हाँ ठीक है मैं स्पेशल हूँ या मैं डिफरेंट हूँ, चलो स्पेशल आप कह रहे हो, मुझे तो नहीं लगता मैं स्पेशल हूँ, क्योंकि अगर मैं स्पेशल होता या होती तो फिर मेरे साथ ये सारी चीज़ें क्यों होती जो हुई, ठीक है। आप भी कहीं ना कहीं जानते हो आप स्पेशल हो, आप डिफरेंट हो, पर आप उसे नकार रहे हो या नकारते हो क्योंकि नकारात्मक ऊर्जा आपके आसपास है। नकारात्मक शब्द ही यही है, नकारना, किसी भी चीज़ को नकारना। और यूनिवर्स में नो शब्द एग्जिस्ट नहीं करता, इसीलिए आप जो भी सोचते हो, जो भी कहते हो, वो उसको हमेशा यस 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 ही कहते हैं। अब वो चाहे नकारात्मक हो या सकारात्मक हो, उससे यूनिवर्स को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो उनकी सिस्टम में वो चीज़ है ही नहीं। तो आप में से कहीं को ऐसा लगता है कि आप सिर्फ हमेशा प्यार ही ढूंढते रहे, दूसरों से प्यार ही मांगते रहे और आपको बदले में कभी प्यार मिला ही नहीं। आप में से कईयों को ऐसा लगता है कि जो आपकी मदर हैं, आपकी माँ हैं, वो आपसे प्यार नहीं करती, इसी वजह से नहीं करती क्योंकि आप अलग हो, आप डिफरेंट हो। और कई दफ़े वो आपको बार बार ये कह के भी इग्नोर कर देती है कि तुम तो स्ट्रांग हो ही। कई दफ़े आपको लगता है कि ये स्ट्रांग होना एक अभिशाप है, क्योंकि बाकी सबकी तो वो इतनी केयर करती हैं, इतना ध्यान रखती हैं, सबकी छोटी से छोटी ज़रूरत का ध्यान रखती हैं और हमेशा से उनका साथ निभाती आई हैं, उनके साथ रही हैं, और आपके साथ वो कभी उस तरीके से नहीं रही। या फिर कई केसेस में तो मुझे बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी भी दिखाई दे रही है कि आपकी बिल्कुल भी नहीं बनती है उनसे, अपने घर वालों से नहीं बनती, अपनी माँ से तो बिल्कुल भी नहीं बनती। कभी भी आपको नहीं लगता कि वो आपका साथ देती हैं, आपके लिए खड़ी होती हैं, वो अपने ही दुख में रहती हैं। वो आपको दो स्ट्रॉन्ग मोटिवेटिंग वर्ड्स ही नहीं बोल सकती क्योंकि वो खुद ही इतनी दुखी रहती है। कई लोगों के केस में तो ऐसा है कि उनको लगता है कि उनकी जो माँ है वो खुद ही बहुत लाचार और हेल्पलेस हैं, तो वो अपनी मदर एनर्जी में है ही नहीं। संतान को हमेशा एनर्जी जो होती है वो उसकी माँ से ही मिलती है। ये जो माँ ध्वनि है ये हमारी सबसे क्लोजेस्ट ध्वनि है, इसीलिए जब बच्चा बड़ा होता है वह तो खुद ही अपने आप ही, उसको कोई माँ बोलना सिखाता नहीं है, वो खुद ही माँ बोलने लगता है। जो माँ साउंड है ना वो हम सबसे पहले बोलते हैं, ये साउंड ही ऐसी है, इसीलिए जिससे आप सबसे ज़्यादा प्यार करते हो उसको माँ बोलते हैं। और अब आपको लगता है कि आपकी माँ ही आपके क्लोज नहीं है तो क्या फ़ायदा, जब आपकी खुद की माँ, जन्म देने वाली माँ ही आपसे प्यार नहीं करती है तो दुनिया आपसे क्या ही प्यार करेगी, ऐसा आपको लगता है। पर ऐसा हंड्रेड परसेंट है नहीं, या फिर आप ये कह सकते हो कि इस धारणा को आपको बदलना पड़ेगा। आगे जैसे जैसे हम वीडियो में जाते जाएंगे मैं आपको और भी मैसेजेस रिवील करती जाऊंगी। तो बिल्कुल आप डिफरेंट हो, बिल्कुल आप स्पेशल हो, यूनिक हो, और आप इस दुनिया पे बहुत बड़े काम करने आए, बहुत बड़ा योगदान देने आए हो। बड़ा योगदान सिर्फ views, like, subscribers, billions of dollars, बहुत सारा धन, नाम, शोहरत से नहीं होता है। असली काम जो कर रहे हैं ना वो ये सब किए बिना भी सब कुछ कर लेते हैं। तो आपको स्पेशल फील होने की जगह आपने हमेशा black sheep of the family की तरह फील किया है। ये देखिए, इंस्टेड ऑफ फीलिंग स्पेशल आप उल्टा ऐसा फील करते हो कि आप में कोई खोट है, आप में कोई दोष है, क्योंकि आपको जितने भी लोगों ने रेज किया या कह सकते हो कि मैक्सिमम लोगों ने आपको हमेशा ऐसे देखा कि ये कुछ अजीब है, ऐसे नहीं ट्रीट किया कि ओ इसमें ये चीज़ है, ये गुण है, ये क्वालिटी है, या कह सकते हो ये प्रतिभा है तो चलो हमें इसको सपोर्ट करना चाहिए, ऐसा नहीं है। लेकिन इसके पीछे एक कारण है और वो कारण आपको समझ में अभी आ जाएगा।
तो आप प्यार की तलाश करते रहे, आपको लगा आपकी माँ आपसे प्यार नहीं करती, आपके घर के लोग आपसे प्यार नहीं करते, भाई बहन आपसे प्यार नहीं करते, आपके फादर ने शायद आपका साथ नहीं दिया या आपके पेरेंट्स ने आपका साथ नहीं दिया, ये सब आपको लगा काफ़ी समय तक। अब आप में से कुछ लोग जो ये वीडियो सुन रहे हैं, आप में से कुछ लोग इनर वर्क जर्नी में हैं, तो आप में से कई लोग इस चीज़ से जूझ रहे हैं या इस चीज़ पे कार्य कर रहे हैं। इसे कहते हैं नार्सिसिस्टिक अब्यूज़, जो सोसाइटी से आता है, एक्चुअली में जनरेशन से आता है और एंसेस्ट्री से भी आता है, क्योंकि आपके सारे एंसेस्टर्स पावरफुल और डिवाइन नहीं थे। आपके ऐसे कुछ एंसेस्टर्स भी थे जो नेगेटिव चीज़ें करते थे, गलत काम करते थे, तो उनकी वजह से आपके कुल को कह सकते हैं एक श्राप लग गया। अब जब वो आगे चले गए, मतलब कि आत्मिक लेवल पे चले गए, तो वो भी आप ही को बार बार छेड़ते हैं, क्योंकि आप सबसे ज़्यादा सेंसिटिव हो। कभी कभी आपको ऐसा भी लगता है कि सारी दुनिया भर के श्राप आप ही को ही मिल गए लगता है, लेकिन आप ही को सारे गिफ्ट्स भी मिले हैं। तो अपने इन श्रापों को कैसे गिफ्ट्स में कन्वर्ट करना है, ये सीखने के लिए आप आए हो और इसीलिए आप स्पेशल हो। क्योंकि देखिए बाकी लोग तो अपनी नॉर्मल ज़िंदगी जी रहे हैं, नाइन टू फाइव की जॉब कर रहे हैं या कुछ जो भी बिजनेस विजनेस कर रहे हैं, कुछ तो कर ही रहे हैं, वो शादी कर रहे हैं, बच्चे कर रहे हैं। एक आप ही हो जो अलग धारा में मुड़ गए और अलग बातें सोच रहे हो, ठीक है। तो आपके अंदर कोई ईगो ना आए, आपके अंदर ईगो डेवलप ही ना हो पाए, इस वजह से आपको ऐसे लोगों के साथ रखा गया या आपको ऐसी जगह में, ऐसे परिवार में भेजा गया जहाँ पे स्पेशल होने के बावजूद आपको बार बार ऐसा बोला नहीं गया कि आप स्पेशल हो, आप स्पेशल हो, आप स्पेशल हो। क्योंकि घमंड भी एक बड़ी खतरनाक चीज़ है और आप देखिए जितने भी बहुत ज़्यादा फेमस लोग होते हैं वो बहुत ज़्यादा घमंडी होते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा एटीट्यूड होता है। उनको ऐसा किसने बनाया, इतना ओवर प्रिविलेज किसने बनाया? उनके ही माता पिता ने, उनके ही परिवार के लोगों ने। और अब वो ही आई थिंक उनसे सबसे ज़्यादा परेशान रहते होंगे। ये अलग बात है कि हाँ, जब आपका कोई अपना बंदा कुछ करता है, क्योंकि देखिए नार्सिसिस्टिक ऊर्जा भी अपनी संतान में वही दे सकता है जिसके खुद के अंदर नार्सिसिस्टिक एनर्जी होती है। तो ऐसे कई लोग होते हैं जो अपने ही लोगों की ग्रोथ से जलते हैं, और ये तो कॉमन चीज़ है। सबसे ज़्यादा जलने वाले आपके आस पड़ोस में ही होंगे, सबसे ज़्यादा जलने वाले आपके रिश्तेदार ही होंगे और आपकी खुद के फैमिली में होंगे। भाई बहनों में ही इतनी सिबलिंग राइवलरी हो जाती है, तभी तो भाई भाई से लड़ता है प्रॉपर्टी के पीछे, तभी तो भाई भाई से लड़ता है ज़मीन के एक टुकड़े के पीछे। क्यों? क्योंकि एक जलन का भाव, एक कंपटीशन का भाव रहता है कि इसको मुझसे ज़्यादा ना मिल जाए। ये हमारे प्लानट में एक नेगेटिव टेम्पलेट है जिसको आप जैसे लोग ठीक करो, क्योंकि आप जैसे लोग तो ऐसे हो जो बोलो कि तुमको चाहिए तुम रख लो, कोई बात नहीं, मैं कुटिया में रह लूँगा रह लूँगी, झोपड़े में रह लूँगा रह लूँगी, लेकिन मैं ये सब नहीं दिन भर कर सकता या कर सकती कि छोटी छोटी चीज़ों के लिए मैं लड़ूं, भीख मांगूं, कोर्ट कचहरी जाऊं। अच्छे कामों के लिए कोर्ट कचहरी जाएं, अच्छे कामों के लिए लड़ें, रेवोल्यूशनरी बने तो समझ भी आता है। ये बेकार की चीज़ों के लिए, थोड़े से गहनों के लिए, पैसों के लिए, थोड़ी सी प्रॉपर्टी के लिए मैं क्यों लड़ूं?
But at the same time अगर आपके पास कुछ होगा ना तो आप उन लोगों में से हो जो समझदारी से उसका बंटवारा करना जानोगे। आपकी ही एंसेस्ट्री में, आपके ही ऊपर कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने घर में कुछ लोगों को फेवरेटिज्म किया, उनको हद से ज़्यादा प्यार किया, जेंडर का डिफ्रेंसिएशन किया, या कुछ इस तरह की चीज़ें करी जो आप देख के बड़े हो रहे हो और आप खुद कई बार परेशान हो जाते हो। आप ये सोचते हो कि इन सब चीज़ों को करने का फ़ायदा ही क्या है जब आपस में खुद ही अपने लोग लड़ रहे हैं, कहीं शांति नहीं है, कहीं पीस नहीं है, इसका क्या फ़ायदा? तो आपकी पूरी की पूरी कंप्लीट ईगो डेथ होनी थी, इसीलिए भगवान ये चाहते थे, सोर्स ये चाहते थे, आपके masters, high angels, spirit guides, जो भी आपके साथ आपके बेनोवलेंट बीइंग्स हैं, जो सोर्स की जो लाइट है, वो यही चाहते हैं कि आपकी ईगो डेथ होए। और जब भी इंसान की ईगो डेथ होती है तो उसका अवतार सेल्फ क्रिएट हो जाता है, मतलब एक्टिव हो जाता है। और अवतार सेल्फ वो होता है कि जिसको पता तो होता है कि मैं स्पेशल हूँ, मैं डिवाइन हूँ, मेरे में ये पावर्स है, वो पावर्स है, लेकिन उसमें ईगो लेश मात्र भी नहीं होता। श्री राम भगवान में और रावण में सबसे बड़ा अंतर ही यही है कि रावण सारा दिन गाना गाता रहता था, मैं रावण हूँ। जब उसकी एंट्री होती थी उसकी सभा में तो उसके लिए पूरा एक शो ऑर्गेनाइज किया जाता था जिसमें बड़े बड़े डांसर्स आते थे, अप्सराएं आती थी, गंधर्व आते थे, दुनिया भर के लोग आते थे और आके कम से कम एक घंटे तक तो उसकी जय जयकारी करते थे, क्योंकि हर नार्सिसिस्ट को ये बहुत पसंद होता है कि लोग उसकी जय जयकार करें, ठीक है, उसके बारे में बोलते रहे, अनाप शनाप बातें ही बोलते रहे, भले कुछ भी बोलते रहे, तुम ग्रेट हो, तुम महान हो, तुम ये हो, तुम वो हो। एक तरफ श्री राम भगवान है जो एक्चुअली में स्पेशल है, एक्चुअली में ग्रेट है, एक्चुअली में महान है, फिर भी वो सारा धन वैभव ऐश्वर्य छोड़ के बिना कुछ कहे चुपचाप अपने घर से निकल के आ गए, वनवासी की ड्रेस पहन के, और जंगल में जाके रहने लग गए। ये होता है एक रियल स्पेशल इंसान, और आप में उन्हीं के गुण हैं। मैं ये नहीं कह रही कि आप श्री राम भगवान ही हो, मैं ये कह रही हूँ कि आपके अंदर भी सोर्स की वही स्पेक ऑफ लाइट है, इसीलिए आप स्पेशल हो। तो आपकी ईगो ईगो ना डेवलप होए, ना जनरेट होए, क्योंकि थ्री डी वर्ल्ड में रहते रहते जब भी हम कोई मटीरियलिस्टिक अकॉम्प्लिशमेंट करते हैं, कोई अचीवमेंट करते हैं, तो ऐसा हो जाता है कई दफ़े कि इंसान के अंदर उसका घमंड आ जाता है, और घमंड जैसे ही आता है उसके बाद पाखंड आ जाता है। घमंड और पाखंड ये दोनों भाई बहन हैं, ये एक ही सिक्के के दो रूप हैं। घमंडी व्यक्ति पाखंडी होगा और पाखंडी व्यक्ति घमंडी होगा, राइट। सो ये जो मदर एनर्जी है जिससे आपको प्रॉब्लम हो रही है, इससे के पीछे भी यही राज है कि आपकी मदर भी हो सकता है स्पेशल रही हो, उनमें भी कुछ गुण रहा हो, उनमें भी कोई अच्छी बात रही हो, लेकिन वो संसार से इतना चिपक गई, जो आप नहीं चिपके, वो इतना चिपक गई, इतना जुड़ गई, उनको दुनिया का, समाज का भय इतना ज़्यादा हो गया, उनकी उनकी फिफ्टी परसेंट ज़िंदगी भय में चलती है और फिफ्टी परसेंट स्ट्रेंथ में चलती है। तो आप ही उनकी मदद करेंगे आगे जाके, क्योंकि आप अगर डिटैच हो जाओगे तो आप ये बोलोगे कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, आपको जिससे प्यार करना करो, आपको जिसके साथ रहना रहो, आपको जहाँ जाना है जाओ, आपको जो खाना है खाओ, आपको जिसकी पूजा करनी है करो, आपको जैसी लाइफ चाहिए वो करो। अब ऐसे भी केसेस मेरे पास आते हैं जिनकी मदर्स ने किसी और से शादी कर ली, तो उनके स्टेप फादर्स भी हैं। और स्टेप फादर्स के साथ उनकी वो बॉन्डिंग नहीं होती है जो उनके अपनी पिता के साथ होती है। और अपनी पिता के साथ जो उनके बायोलॉजिकल फादर है, उनके भी कुछ कुछ प्रॉब्लम्स रहे होते हैं। तो उनको लगता है कि कहीं ना कहीं तो उनको अपनी माँ के प्रति एक संवेदना की भावना भी आती है, एक you know pen भी फील होता है कि यार इन्होंने जो किया सही किया, इनफैक्ट इन्होंने अच्छा किया। कई केसेस ऐसे होते हैं कि माता पिता कभी अलग तो नहीं होते, लेकिन हमेशा दुखी और कलेश में रहते हैं। तो ऐसे घर में भी एक ये भावना आ जाती है कि मुझे मेरी माँ नहीं समझती या मेरे पिता नहीं समझते, मेरे घर वाले नहीं समझते। और ऐसे में जब आप अलग हो, यानी कि ये सारी चीज़ें चल रही हैं ऑन द बैकग्राउंड और on top of that you are different, so they see it as a problem. वो ये चाहते हैं कि आप ये सब छोड़ दो और उनका, उनकी हेल्प करो, उनका ध्यान रखो मटीरियलिस्टिकली, फाइनेंशियली। और आप में से कई लोग ऐसे हैं जिनका रूट चक्रा बहुत स्ट्रांग है, बहुत इंडिपेंडेंट हो आप, तो आपको कभी पैसों की, फाइनेंसेस की एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं आई। बीच में कभी फाइनेंशियल प्रॉब्लम आई भी होगी तो वो इसीलिए आई होगी कि ये जो दुनिया है ये दिखाने के लिए ये पैसों पे चलती है, बाप बड़ा ना भैया सबसे बड़ा रुपया। लेकिन सारे लोग तो ऐसे नहीं हैं, जाहिर सी बात है। अब मैं चाहती हूँ कि आप जितनी भी चैनलिंग्स और जितनी भी कलेक्टिव रीडिंग सुने, उन सब में आप अपनी अटेंडेंस दें। अटेंडेंस देने का मतलब सिर्फ इतना ही है कि आप अपना नाम लिखें और आप कहाँ से हैं वो लिखें। You can be from any country, any state of India, और विदेश में भी आप कहीं भी हो सकते हो। तो रीडिंग के नीचे आप हाय, मैं सो एंड सो हूँ और मैं यहाँ से हूँ, ऐसा लिखने से क्या होता है, ऐसा करने से क्या होता है कि बाकी लोग जो इस मैसेज को देख रहे हैं उनको ये नहीं फील होता कि वो अकेले हैं। ये पता चलता है कि भले ही सात आठ बिलियन लोग हैं इस दुनिया में, लेकिन मेरे जैसे भी कुछ लोग हैं। तो आप ऐसा करके भी उनको कंट्रीब्यूशन अपना दे रहे हो, क्योंकि ये फीलिंग बहुत सारे लोगों को इनर वर्क की दुनिया में होती है। बहुत प्रतिभाशाली होने के बावजूद, बहुत गुड लुकिंग होने के बावजूद, बहुत अमेजिंग होने के बावजूद उनको बार बार यही लगता है कि वो अकेले हैं, वो अकेले हैं, वो अकेले हैं, वो अकेले हैं, उनका कोई नहीं, उन्हें कोई नहीं समझता, उनका कोई नहीं है इस दुनिया संसार में। बट ऐसा नहीं है, आपके लिए तो इतने लोग खड़े हैं। क्योंकि आज मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग बात बताती हूँ। आपके साथ आपके बहुत सारे एंसेस्टर्स खड़े होते हैं और आपके साथ आपके बड़े पावरफुल स्पिरिट गाइड्स होते हैं। दृश्य और अदृश्य दोनों प्रकार के लोग आपके साथ हैं। बाकी लोग जो नेगेटिविटी में हैं, जो Demonic Possesion में हैं, उनके साथ कोई नहीं खड़ा, वो अकेले हैं, क्योंकि डीमन ही उनको पोजेस कर लेता है। जब डीमन किसी को, Demonic एजेंट या एनर्जी किसी को पोजेस करती है ना, तो वो उसके अंदर ही घुस जाती है और फिर वो उसी के ईगो के सहारे से गलत कार्य करती है। लेकिन जो एंजल्स होते हैं उनकी नंबर बहुत ज़्यादा होती है और वो एक कोई आपको दिखेगा एक अकेला इंसान खड़ा है, लेकिन उसके पीछे पूरी एक अदृश्य सेना होती है। और इसीलिए कई दफ़े वो अकेला इंसान बहुतों पे भारी पड़ जाता है और बहुत पावरफुल होता है, क्योंकि कोने-कोने में लोग उसके लिए प्लानिंग और प्लॉटिंग जब कर रहे होते हैं तो सौ एंजल्स बैठ के वहाँ देख रहे होते हैं और हंस रहे होते हैं कि अच्छा तुम हमारे बंदे के खिलाफ प्लानिंग और प्लॉटिंग करोगे, चलो जाओ ज़रा अपने घर जाके देखो अब तुम्हारे साथ क्या होगा, या जाओ तुम्हारे ऑफिस में देखो अभी तुम्हारे साथ क्या होगा, या जाओ गाड़ी चलाओ, अपनी गाड़ी निकालो, देखो क्या होता है तुम्हारे साथ।
तो उन सभी लोगों की ज़िंदगी में जो भी ऐसे अच्छे लोगों के पीछे पड़ते हैं, जो भी ऐसी सोल्स के पीछे पड़ते हैं, कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें होने लग जाती हैं कि फिर वो उसमें ही उलझ के रह जाते हैं और फिर वो उस इंसान को तंग ही नहीं कर पाते। तो ऐसा तभी होता है जब आप स्पेशल होते हो और आपने प्रेयर्स करी होती है, आपने हेल्प मांगी होती है। जैसे कि आप अकेले हो और आपने हेल्प मांगी है कि हे प्रभु मेरी हेल्प कीजिए, मैं यहाँ पे अकेला हूँ या अकेली हूँ, मेरे साथ कोई भी नहीं है, या मेरे साथ बुरा हो रहा है इस वक्त, या मैं लोनली हूँ, या मैं डिप्रेस्ड हूँ, या मैं सैड हूँ, मुझे सब छोड़ के चले गए। ऐसी जो थॉट्स आते हैं ना, कई बार, एक पॉइंट और मैं यहाँ पे ऐड करती हूँ, कई बार ऐसे थॉट्स लोगों को तब भी आते हैं जब उनके साथ दस पंद्रह लोग होते हैं, एक जत्थे के साथ बैठे होते हैं फिर भी अकेला फील करते हैं। अच्छे लोगों में और बुरे लोगों में, यानी कि ईवल में और एंजेलिक रेल्म में बहुत हल्का सा फ़र्क होता है। कई दफ़े मुझे लोगों ने आके बोला है कि ये जो बुरे लोग हैं ये पूरा जत्था बना के, ग्रुप बना के आ जाते हैं लड़ने झगड़ने, या ये सारे मेरे अगेंस्ट, मेरे ही घर के पाँच दस लोग मेरे अगेंस्ट गैंग अप हो जाते हैं, मैं अकेला और मेरे सामने इतने सारे, ऐसा क्यों? क्योंकि ये सारा एनर्जीज़ का खेल है और ये सारे खेल भगवान आपको सिर्फ इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि भगवान आपको ये दिखाना चाहते हैं कि ये सब एक तमाशा है, ये एक शो है और कुछ भी नहीं। आप इसको जितना सीरियसली ले रहे हो ना उतना सीरियस ये है नहीं, क्योंकि यहाँ पे सबने मर जाना है और सबने जाना वहीं है। और चाहे कितनी भी कोई मटीरियलिस्टिक अचीवमेंट कर ले, रिकग्निशन कर ले, नेम फेम शोहरत पाले, धन जमा कर ले, सबको सिक्स फीट अंडर ही जाना है, सिक्स फीट ग्राउंड के अंदर ही जाना है एट द एंड. तो इतना लोड क्यों ले रहे हो? जस्ट चिल, जस्ट इंजॉय। और स्पेशल लोग जो होते हैं ना वो हमेशा चिल करते हैं। तो आपको ये लगा है इंस्टेड ऑफ फीलिंग स्पेशल आपने ऐसा फील किया कि आप ही इस घर के काले भेड़ हैं, सबको तो आपसे ही प्रॉब्लम है, पता नहीं आप में ऐसा क्या है, आप डिफरेंट हैं। और अब आपने ट्रूली डिसाइड कर लिया कि आप स्ट्रांग बनेंगे। अब इस कलेक्टिव रीडिंग के माध्यम से मुझे बताया जा रहा है कि जो भी इस चैनलिंग को सुन रहे हैं, इस मैसेज को सुन रहे हैं, आपने ट्रूली डिसाइड कर लिया कि अब आप स्ट्रांग रहेंगे अपने डिसीजन में, आप ट्रू रहेंगे, आप स्पेशल हो, ये आपको पता है, आप इससे ओन अप करोगे। लेकिन आप बाहर, आपको प्यार की तलाश करने की ज़रूरत नहीं है, आपको बाहर कहीं जाने की भी ज़रूरत नहीं है, आप अपने साथ ही खड़े रहोगे, आप खुद के परम मित्र, परम सब कुछ बनोगे, बेस्ट फ्रेंड बनोगे, आप अपने बन के ही रहोगे। You are walking on this journey with your head held high with grace and love of your masters and source. ये देखिए कितना अच्छा लिखा है। तो अब आप इस जर्नी में हैं, अब, अब अपना सर उठा के आप चल रहे हो, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपके साथ कोई है नहीं है, जत्था है नहीं है, फैमिली वाले हैं नहीं है, ऑफिस वाले हैं नहीं है, एम्प्लॉयज़ हैं नहीं है, ये है वो है, दुनिया भर की जो भी चीज़ें हैं, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप अंडरस्टैंड करते हो कि जो आपके एंसेस्टर्स हैं उन्होंने आपको गिफ्ट्स भी दिए हैं और कुछ, कुछ लोगों के, कुछ पापियों के कर्सेस भी आपको मिले हैं, ताकि ये सारे कर्सेस आप तक ही रुक जाएं और ये जो सारे गिफ्ट्स हैं ये बहुत ही बढ़िया सही चीज़ में यूज़ किए जाएं।
आपको ये जानना ज़रूरी है कि सोर्स आपसे बहुत प्यार करते हैं, आपसे कम्युनिकेट करते हैं। ये मैसेज भी आपको वही दे रहे हैं ताकि आप हमेशा हियर एंड नाउ में रहो, क्योंकि प्रेजेंट सिचुएशन में जब आप रहते हो ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे अभी बाहर देखिए खूबसूरत सी बारिश हो रही है, मौसम बहुत सुंदर है, इस पल में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम लोग क्या करते हैं, हम कभी इस पल में रहते ही नहीं, हम इधर उधर भागते रहते हैं, कभी पास्ट में चले जाते हैं, कभी फ्यूचर में चले जाते हैं। पर जैसे आप यहाँ पे आओगे और ब्रीद इन करोगे, रिलैक्स हो जाओगे, तो सब कुछ आपको नॉर्मल लगेगा। तो अब आपको किसी से प्यार की तलाश नहीं है, आपको किसी के पीछे भागना नहीं है, भटकना नहीं है। ये सारे डिसीजंस आप ले चुके हो, अब आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। यानी कि चलो इस वक्त हो सकता है आप चैनलिंग सुन रहे हो तो आप स्ट्रॉन्ग फील कर रहे हो, हो सकता है वापस अपनी दुनिया में जाओगे तो फिर अप एंड डाउन हो सकता है, लेकिन इसी अप एंड डाउन को आपको ठीक करना है, अपने इनर वर्क को स्ट्रेंथन करना है। और ये सारे डिसीजंस मैं नहीं ले रही हूँ आपके लिए, ये सारे डिसीजंस आप खुद ले रहे हो, कोई और नहीं आपको ये सब कह रहा। ये मैसेजेस भी आपने अपनी इंट्यूशन के थ्रू ही हासिल किए हैं। आप यहाँ तक आए हो तो खुद ही आए हो ना, कुछ ढूंढ रहे थे, कुछ सर्च कर रहे थे, सर्च करते करते यहाँ तक पहुँच गए। यानी कि खुद को अपलिफ्ट करने के तरीके आप ढूंढ ही रहे थे। तो यही इंडिपेंडेंस, यही लेवल ऑफ इंडिपेंडेंस हमारे को चाहिए, क्योंकि ऐसा कहते हैं कि मौज लो, रोज़ लो, ना मिले तो खोज लो। सो, ये मेरा ईमेल एड्रेस है। अगर आपको personal sessions, पर्सनल रीडिंग्स चाहिए, आपके कुछ क्वेश्चंस है उसके आंसर्स चाहिए, और अगर आपको मेरे साथ इनर वर्क करना है, गाइडेड इनर वर्क करना है, तो अलग-अलग तरह की THERAPIES हैं, वो आप कर सकते हैं। और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक होती है नार्सिसिस्टिक अब्यूज़ और थ्री डी Karmic रिलेशनशिप्स जो आपके आसपास होते हैं, उनको रिलीज़ करने से भी इंसान की लाइफ बहुत चेंज होती है। और अगर आपका रूट चक्रा ऑलरेडी हील्ड है तो फिर आपको तो चक्रा अलाइनमेंट में जाना चाहिए और फिर एक जो अलग दुनिया है, जो दिव्य दुनिया है, उसमें एंट्री मारनी चाहिए, ताकि आप एस्ट्रल प्रोजेक्शन सीख सको, लूसिड ड्रीमिंग सीख सको, और स्वप्न में भी आपको ऐसा ना लगे कि आप स्वप्न में हो। तो यही तो सबसे बड़ा चमत्कार है जिसको हम सबसे ज़्यादा छोटा समझते हैं। हमने इस चीज़ को इतना डाउन प्ले कर दिया है कि इमेजिन रोज़ रात को इंसान सो जाता है, गहरी नींद में चला जाता है, फिर कुछ और किसी और दुनिया में पहुँच जाता है, ड्रीम्स देखता है, और फिर वापस सुबह उठ जाता है और फिर वापस इस वेकिंग वर्ल्ड में आ जाता है और उसको लगता है कि यही सत्य है। तो कितनी इंटरेस्टिंग चीज़ है। तो स्टडी करने के लिए तो बहुत कुछ है, लेकिन एक बात हमेशा मेरी याद रखिएगा, अगर आपका सोलर प्लेक्सस स्ट्रांग है ना, मणिपुर चक्र अगर आपका स्ट्रांग है, आप इस पे रोज़ काम करेंगे तो आपके सारे चक्रास ऑटोमेटिकली अलाइन हो जाते हैं, क्योंकि मणिपुर चक्र सोलर प्लेक्सस की जो ध्वनि है, यही ध्वनि रिस्पॉन्सिबल है कुंडलिनी को ये बोलती है, सुषुम्ना को ये खोलती है और आपकी ईदा और पिंगला नाड़ी को ये जोड़ देती है, यानी कि अनीमा और अनाइमस का यूनियन करा देती है। तो फिर और क्या चाहिए जब यूनियन हो गया अंदर तो, राइट? तो I will see you soon in another one. One love, peace out and जय श्री राम।